हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ फ़िश करी की रेसिपी जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और तरीका बहुत ज़्यादा आसान है। आपने कभी भी ना बनाई हो तब भी आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं क्योंकि तरीका ही इतना आसान बताने वाली हूँ। तो आइए देख लेते हैं इस फ़िश करी को कैसे बनाते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने फ़िश ले ली है और इसे मैं सबसे पहले धोने वाली हूँ। तो ये डेढ़ किलो के करीब फ़िश है और ये सिंघाड़ा मछली है। तो आप देख सकते हैं मैंने जस्ट इसे अभी अभी निकाला है पॉलीथीन से। इसके बाद मैं इसे अच्छे से वॉश करूँगी। इसे मैं दो से तीन बार चलते हुए पानी में धोऊँगी अच्छे से। इसके बाद मैं क्या करूँगी, इसमें डालूँगी थोड़ा सा गेहूँ का आटा। गेहूँ के आटे से जब इसे हम मसलेंगे तो इसकी जो स्मेल है वो भी चली जाती है और जो फ़िश है वो भी अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो गेहूँ के आटे से इस तरीके से मसल मसल कर इसे धोइए, बहुत ही अच्छा तरीका है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरह से जो फ़िश है बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है और इसमें बिल्कुल भी गंदगी वगैरह या कुछ भी लगा नहीं रहता है। तो इस तरीके से मैं मसल लूँगी और उसके बाद मैं इसे टैप वाटर से धो दूँगी। तो इसे चलते हुए पानी में धोएं, इससे काफ़ी अच्छी फ़िश साफ़ होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से मैं इसे धो रही हूँ। तो काफ़ी अच्छे से तीन से चार बार मैं इसे अच्छे से धो लूँगी ताकि जितना भी आटा लगा हुआ है वो भी निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने फ़िश को धो लिया है और ये देखिए कितने अच्छे से हमारी फ़िश साफ़ हो गई है। तो ये तरीका है फ़िश को साफ़ करने का। अब यहाँ पे मैंने एक मिक्सी का जार लिया है जिसमें मैं ऐड करूँगी दो प्याज रफली चॉप की हुई। साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी कम से कम 20-25 लहसुन की कलियाँ, दो इंच अदरक का टुकड़ा, इसे मैंने रफली चॉप कर लिया था। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, नमक यहाँ पे हम थोड़ा सा ज़्यादा ही रखेंगे। और एक चम्मच मैं यहाँ पे एक टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च डाल रही हूँ और एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड किया है। एक टीस्पून देगी मिर्च ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड किया है। साथ ही एक चम्मच जीरा पाउडर ऐड किया है, कच्चे जीरे का पाउडर है। हाफ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, और एक टेबलस्पून यहाँ पे मैं अमचूर ऐड कर रही हूँ। दो टीस्पून यहाँ पे मैं सरसों के बीज ऐड कर रही हूँ, सरसों के दाने। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी मैं और इसे हमें बिल्कुल बारीक पेस्ट तैयार करना है। तो आज जो मैं फ़िश करी बनाने वाली हूँ, उसमें मैं बिल्कुल भी टमाटर का यूज़ नहीं कर रही हूँ, क्योंकि इसमें टमाटर की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और ये वैसे ही बहुत टेस्टी बनती है। तो ये देखिए, इस तरह का बिल्कुल बारीक पेस्ट हमें तैयार कर लेना है। ये देख रहे हैं? तो अब मैं आपको बताती हूँ इसके बाद क्या करना है। यहाँ पे मैंने फ़िश ले ली है और इसमें से मैंने अच्छे से पानी निकाल लिया है। अब मैं क्या करूँगी, जो मसाला पीस के रखा है, ये मसाला मैं चार चम्मच इसमें ऐड कर देती हूँ। और इस फ़िश को हमें कोट करना है इस मसाले से तो हाथ को अच्छे से वॉश कर लें और इस तरह से फ़िश को हम कोट कर लेंगे, मछली को अच्छे से मसाले से कोट कर लेंगे। ये देखिए, अगर मसाला कम लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा मसाला और ऐड कर सकते हैं तो इस तरह से अच्छे से कोट कर लीजिए। अब इस फ़िश को हमें फ्राई करना है तो उसके लिए मैं यहाँ पे सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ और थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे क्योंकि फ़िश को फ्राई करना है तो तेल थोड़ा ज़्यादा लगेगा। तेल को अच्छे से धुआँ निकलने तक तेज़ गर्म कर लें, उसके बाद इस तरह से फ़िश के पीसेस इसमें डाल दें। बहुत ज़्यादा भरना नहीं है, जितने पीसेस आराम से आ जाएँ उतने ही पीसेस डालें। और गैस को मैंने यहाँ पे हाई पे रखा है, आपको हाई पे ही फ्राई करना है। तो जब एक साइड से फ़िश फ्राई हो जाए, इसे इस तरीके से आराम से पलटें, नहीं तो फ़िश टूट सकती है क्योंकि बहुत सॉफ्ट होती है। तो आप देख सकते हैं एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो इस तरह से मैं इसे पलट देती हूँ और दूसरी साइड से भी फ्राई कर लेते हैं। तो जब ये दोनों साइड से इस तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए, क्रिस्पी हो जाए, इसे हम निकाल लेंगे। तो आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि जो ऊपर की इसकी लेयर है वो क्रिस्पी ना हो जाए। तो ये फ़िश मैं निकाल लेती हूँ और मैं सेकंड बैच भी ऐड कर देती हूँ। ये देखिए, ये थोड़ी मुझे कम फ्राइड लग रही थी तो इसे मैंने थोड़ा सा और फ्राई कर लिया है। तो यहाँ पे जो फ़िश है वो मैं सारी फ्राई करूँगी, पर इसमें से कुछ पीसेस मैं इसे स्नैक्स की तरह खाने के लिए निकालूँगी क्योंकि जो फ़िश है वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है। तो मैं सारी यूज़ नहीं करूँगी ग्रेवी बनाने के लिए। कुछ फ़िश जो फ्राइड है वो हम निकाल लेंगे अलग से खाने के लिए। तो इस तरह से आप इसे नींबू निचोड़ के खा भी सकते हैं। सूखी वैसी फ्राइड फ़िश वो भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने सारी फ़िश को फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कढ़ाई में तेल ख़त्म हो चुका है। ये देखिए सारी फ़िश मैंने फ्राई कर ली, तेल बहुत कम बचा है, इसमें मैं थोड़ा सा तेल और ऐड कर देती हूँ। तो दो चम्मच मैंने तेल और ऐड कर दिया है और इसे पकने देंगे धुआं निकलने तक।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये हाफ़ टी स्पून के करीब मेथी के दाने और इसे हल्का सा फ्राई करेंगे, जैसे इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो, इसमें हम ये मसाला ऐड कर देंगे। तो मेथी को अगर आप ज़्यादा पका देंगे या जला देंगे तो इसमें कड़वापन आने लगेगा, इसलिए मेथी को हल्का सा पकाना है, जैसे उसका कलर गोल्डन ब्राउन हो, आप फटाफट इस मसाले को इसमें ऐड कर दीजिए। अब मसाले को हमें पकाना है जब तक कि ये तेल ना छोड़ना स्टार्ट कर दे और इसका जो पानी है वो पूरा सूख ना जाए। यहाँ पे जो थाली में मसाला लगा हुआ था वो भी मैंने पानी ऐड करके इसमें मिक्स कर दिया है। तो हमें बिल्कुल भी मसाला वेस्ट नहीं करना है। तो यहाँ पे पकाते पकाते आप देख सकते हैं इस मसाले का पूरा पानी सूख चुका है और साइड से इसने हल्का हल्का तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैं दो गिलास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से ग्रेवी रख सकते हैं। मैं इसे चावल के साथ सर्व करने वाली हूँ, चावल और रोटी के साथ। अगर आप सिर्फ रोटी के साथ सर्व कर रहे हैं तो ग्रेवी गाढ़ी रख सकते हैं, पर चावल के साथ जो ग्रेवी होती है वो थोड़ी पतली रखनी पड़ती है। तो यहाँ पे एक गिलास पानी मैंने ऐड कर दिया है। ये मुझे अभी भी गाढ़ा लग रहा है तो इसलिए मैं एक गिलास पानी इसमें और ऐड करूँगी। और जो फ़िश है वो बनने के बाद उसकी जो ग्रेवी है वो और गाढ़ी हो जाती है, तो इसलिए मैं थोड़ी पतली ही रखूँगी, क्योंकि जब जैसे जैसे वो थोड़ी सी ठंडी होगी जो ग्रेवी है वो थिक होना शुरू हो जाती है। अब मैं इसे कवर कर देती हूँ और पाँच मिनट के लिए मैं इसे पकने देती हूँ जब तक इसमें अच्छा सा उबाल ना आ जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं उबाल आ चुका है। अब मैं इसमें फ़िश ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे मैं सारी फ़िश नहीं ऐड कर रही हूँ, कुछ पीसेस मैं बचाने वाली हूँ ऐसे ही खाने के लिए। तो ये फ्राइड फ़िश भी बहुत टेस्टी लगती है और इस पर आप नींबू निचोड़ के खाइए और अगर आपको इसे गर्म करना है तो आप इसे तवे पे गर्म कर सकते हैं, ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती है। तो इस पर हल्का सा नींबू निचोड़ के और प्याज के साथ इसे सैलेड के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे मैं कवर कर देती हूँ और इसे पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं, ज़्यादा नहीं पकाना। फ़िश ऑलरेडी पकी हुई है, इसे ज़्यादा पकाओगे तो फ़िश के पीसेस टूट जाते हैं। तो यहाँ पे जो ग्रेवी है वो थोड़ी गाढ़ी हो गई है, मुझे बहुत ज़्यादा गाढ़ी तो नहीं चाहिए। ये देखिए, और फ़िश को आपको छेड़ना नहीं है बिल्कुल भी, अगर फ़िश के पीसेस को छेड़ेंगे तो वो टूट जाएंगे। तो यहाँ पे हमारी फ़िश रेडी हो गई है। लास्ट में मैं इसमें हरा धनिया ऐड कर देती हूँ। ये देखिए, तो आपने देखा इसमें आपको एक सिर्फ एक मसाला तैयार करना है और उसके बाद आपको कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तरीका इतना आसान है कि बस कोई भी बना सकता है, चाहे बिगनर क्यों ना हो। इसे मैं ढककर छोड़ देती हूँ पाँच मिनट के लिए। गैस मैंने बंद कर दी है। पाँच मिनट बाद आप इसका कलर देख सकते हैं कैसे चेंज हो गया। तो इस तरीके से किसी भी सब्जी को जब आप बनाते हैं तो पाँच मिनट ढककर ज़रूर छोड़ें, उसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है। तो ये हमारी फ़िश करी रेडी हो गई, वो भी मस्टर्ड ग्रेवी वाली। तो एक बार इस तरीके से इस फ़िश करी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे उम्मीद है कि आपको ये फ़िश करी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।
ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिए और लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको पसंद आई या नहीं। ये देखिए, अब इसे हम सर्व कर लेते हैं गर्मा गर्म। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। सर्दियों में इसे बनाइए, ट्राई करिए और लिख के बताइए कि आपको इसकी रेसिपी कैसी लगी। आपका जो फीडबैक होता है उसका मुझे बेसब्री से इंतज़ार होता है, तो ज़रूर ट्राई करें, लिख के बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन क्लिक करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, दूसरों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि और लोग भी इस तरह से फ़िश बनाएं और इसको एंजॉय करें। तो फिर मिलती हूँ एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye.